दोस्तों, रशिया Ukraine वॉर में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल ड्रोन्स का हो रहा है। दोनों ही साइड से आर्टिलरीज को उड़ाने के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर हो रहा है। और आप देखोगे कि जिस तरीके से यूक्रेन वॉर में ड्रोन वॉरफेयर टेक्नोलॉजी इवॉल्व हुई है, इसने मॉडर्न वॉरफेयर को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म कर दिया है। दोस्तों, यूक्रेन के पास अभी जितने भी हथियार हैं वो मैक्सिमम अमेरिकन है, मगर जिन सस्ते टिकाऊ ड्रोन्स का इस्तेमाल यूक्रेन करता है वो मैक्सिमम आते हैं तुर्की से, क्योंकि तुर्की यूक्रेन को बहुत ही सस्ते दाम पर ड्रोन्स बेच देता है। लेकिन ये अमेरिका के लिए पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अमेरिकन कंपनीज बड़े पैमाने पर सस्ते ड्रोनों का उत्पादन नहीं करती है जिनकी यूक्रेनी सैनिकों को ज़रूरत है।